वो दूसरी जबानों की तरह वहां अपनी तरखाच जा है बजवाया और बजवाने के बाद जो है अब देखें अगर हो जाता तो ठीक है भाबया लेकर मैं तो नहीं कर सकता चार जबानों में ज़रूर जो है वो इंतहार होता है ग्रीकी, इंग्लिश, अरश्यन और अलबान किस तरह अरबी जो है और चन्दें में रखन रही हो लेकर उसके बाद जो है वो खतम कर देगी जो है तो इसमें मुझे कुई ऐसा माहौल जो है जो वहां का वो नहीं मिला जिए जो मैं चाहता के भई वो बड़ा अच्छा काम जादा हो रहा है ये और लोग जो है जो सीख जाएगे वहां कुछ सरसल जहन में ये बात है दी किस तरह ऐसा काम हो जिससे हम ज़ली से ज़ली जो है ना लासेंस ले जाया है जाए और उसमें आपको क्या अफर की जाती रही कि आप यापका जो श्कूल जिसकी साथ आपका अब यापर की बात नहीं क्योंकि उसमें से ब पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, थोड़ा थोड़ा बहुत जानते थे, तो जब मैंने उनका इम्तहान लिया, उनके पेपर मेरे पास पड़े हुए है, जब उनका इम्तहान लिया, तो उनके तक्रीबन जो है, 75% लोग जो है फिलते, उर्दू में भी, जब उर्दू में तो फिर वो ग्रीकी में कैसे देंगे और इंग्लिश में कैसे देंगे लावाला उनका जहन कुछ और था वो किस तरीके सायत है लावितर जानता तो उसमें से तीन-चार आदमी ने वाद उड़ाई के हमें कंप्यूटर यहां पराम किये जाए मर्जद में भाई यह बात तो म केलिया नहीं है क कंप्यूटर फॉह से और यहां लिए उड़ जहने हैं अगर आपको किसी और स्कूल जाना है तो जाएं अ 300 में कंप्यूटर जो है वो बराबर हम सीखेंगे एक महीना फी घंटा जो है दस एग्रो वो लेते ते स्कूल आले उस वक्त रेट सबकर यह ही है तो मैंने का 50 और छोड़ो भाई यह आपके पास आ रहे हैं तो बारा सो में कोश्क कराऊंगो टीम सो पहले देंगे पराबोला जब लाके देंगे आपको 300 देंगे जमा कराएंगे आपके पास और आपको जो हैं ट्रेनिक देनी है कंप्यूटर तो फिर यह कहने लोगे कंप् तो वह दस-दस आदमी जब वह कहा रहा कि चार आदमी आई यह पांच आए दस-दस पहुंच गए क्योंकि उनको जुरूरत थी जल्दी अब कामों से आते हैं एक महीना उनका गुजर गया था दस-दस मतलब टोटल कितने लोग थैं उस वक्त लोग जो थे वो दस तेरा औ पंद्रा पंद्रा फोट लोग थे तो वह जना आप जाते रहे नारे का चार चार पहुंच पहुंच आओ सुबह आजाओ और दुपैर को आजाओ कुछ शान को आजे जिनकी रात की डूटियों सुबहर यह था उनका एक शडूल जो उस वकत नहीं बान रहा था अच्छे से मैनेज नहीं हो रहा था ठीक है अभी क्यों हमारे पास स्टार बेर काम होता है इसलिए फोड़ी शॉट में बात करेंगे अच्छा अब यह हुआ मस्ला के तीन सो उनने दिया दूसरी के सुस्वक देनी होती थी मैं जल्दी में आपको बता रहा हूं दूसरी के सुस्वक और अब तूसरी दास प्रमट को यह अपनाया गया और इस लिए से वहां पैसे दिये गए जब पैसे दिए गए तो उसी वड़क के अगया एक तो मेरे सामने पास हुआ जपर मेरे सामने पास हो और सो अब मस्ला यह हुआ कि बीच में जो दोप थे दो तीन जो यह चाह रह जिस वजह से मुझे रहा पूशना पड़ा विल्कुल राइक होना पड़ा क्यों तेली फून क्या आया था ओ टेली फून ये था भाई किया आपकी बाड़ी जया वो स्टील की नहीं बनी वी जिसमें से गोली नहीं गुजर सकती है विसमें आपको दंकी दी गई आप समझे जो को समझ रहे हैं ये टेली फून आया और मैंने बताया कि भाई ये टेली फून आया मैं ना रहा उस्ताद और ना रहे आप शागित खुदा आपिस अच्छा एक दफ़ा दंकी का एक टेली फून आया आपको ब्राया दंकाया गया उसके बाद आप रूपोश हो गए है जी ये ती सारी स्टॉरी और उसमें से बंदेज जो बता रहे हैं आप उसमें से टोड़ल पंदरा का ये सोला का फिगर आप तारे ये नया जूनिया के बंदे थे है भी है इस के लाबा और कुई ऐसा सलस्ला एक तिन में ऐसा सल्सला चार कहें देटर पढ़ाओ तो मेरे प इसके लिए पूरी कौम जो है जो कुछ मुझे सदा दे सकती है बर्श के सदा मैंने गाट ली टीन साथ। अपने ब्रादरों से, अपने आइटिस्टों से, अपने सिंग्रों से, अपने अभी दोस्टों से, अपने शायरों से, दूर रहा, ये में लिए बहुत बड़ी स्वाइब। जो साथ हजार ये लेड़र लाक यूरो, के जो फिगरज मिलते रहें किता क्ला में माप hen, इसी बात को ले लेता हूं, आईए दि देम, देम प्रोख, देम, देम, देम इड्म प्रोख वो देन जबके डाम तूटा तो उसकी रिमर उसकी अफवा ये थी कि सारे भाग रहे थे भाग रहे थे एक अकल मंद ने महकक किसे कहते हैं जो के तहकीक करें तो उसने रोका एकको के खुदा के लिए ये तो बताओ भाग क्यों है इतने आदी मर गे नीचे इतने जानवा मर गई इतने बच्चे कुछ लेगे भाग रहे वज़ा क्या है एजी वो डाम तूड़ गया पानी जनाब उसने बाला किस से पूचा जी मुझे किसी ने बताया था तो रियम्बर जो है ये प्यार भरी खुश्बू को आलूदगी में ले जाती है अफवा तो अफवा ही बिलाने वालों का भी अपना एक माकसद होता है अगर मुझे कोई लिखता है कोई बड़ा चर्ब जबान है तो मेरी चर्ब जबानी आपके सामने है अदब के लिखने वालों ने बहुत कुछ लिखा थी और यह लिखता है किसने लाक ले लिए अगर यह लिखता है तो आज आप ही बता सकते हैं कि भाई मैंने क्या किया है हमारी कर्कीकात के बाद जो जी नताय सामने आये मैं वो कोश बजारना चाता हूं हाजी साब भी यहां पर मुझूद हैं अर्शिक बट साहिब फराम जनाब स्याल कोर्ट और यहां पर नया यूनिया में रहने वाले जिनकी ये डूटी लगी थी कि यह जो 16 लोग जिनका बता रहे हाजी साब नया यूनिया से जिनका तलग था उन को वो हैंडल करें अमबैसी में ये केस दिया गया बाद में शाफ एसल क्यापकर साब तक ये केस पहुँचा और यहां के कुछ जो जनलिस्ट हजरात हैं उन बड़ी ही बड़ अहलाकी का मظाहरा किया ऐसे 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 अलफाग लिखे ऐसे लोगों के लिए जिनकी खिनकी खि हो जाती है जो जवानी में होती है या अकेले बड़ में होती है तो बड़ी ही वेस्ती की और अनाम दिया गया, पता नहीं क्या क्या नाम दिये गया तो ये सब कुछ तो था लेकर himz सेर्च के बाद वो छे हजार से साथ हजार बनाया गया कि किसी ने चोटी सी बात की बाद मैं तूटते तूटते डैम तूट गया अलागे हो सकता है डैम में सिर्फ एक चोटा सा सुराख हो या कुछ कत्रे पानी के बाहर निकलाए हूँ। कुछ ऐसा ही हुआ कि जब सेर्च हुआ सारी बातचीत निकली निया यूनिया के जो लोग थे 16 लोग उनकी जो अमोर्ट थी 5200 यानि के 1200 यूरो जो हाजी साथ को जनाब उन्होंने दिया हुआ था लास्ट फैसला हाजी मुहमद अफजल शामपुरी साथ के घर पे हुआ और 4000 हजार जो ड्यूज हैं वो बने हाजी साथ के जो के इन्होंने स्कूल में दिये हुए थे और स्कूल में कोफिव गैरा करने के बाद यहां अगर कताकला मुमाद जी जी मैं आपको बताया देता हूं कि यह भी जो चार जारा बड़ी बेहरबादी उनकी बाहियों की और मैं बेहद शुकर उजार हों का सब का कि उन्होंने बड़ी तंदही और बड़े प्यास से इस मसले को जो है सुझा लिया और आप सब की जो है तमना बूरी नहीं क्योंकि आपकी तमना थी लेकिन यह जो पैसा है मारी हाजी साथ तमना ये थी के आप अजादी के साथ ही हैं पाकिस्तान कोई पंजाब का कोई ऐसा गाउन नहीं है या जहां पर चोधरी ठेकेदार या जागीरदार लोग किसी भी आम आदमी को ड्रादम कागे एक जुपड़ी में सुलाग रख देते हैं तो हम टैलेट की आप हर वक्त मुझे उस मौतरम ने ये आप कहा है कि भाई मा अंदा जिन्दीगी के लिए आपके साथ बगलगीर हो गया हो आपके साथ जिन्दीगी में को ऐसा मसला नहीं होगा देखें मौफ कर देला किसी को